दिल की जो बीमारी लगी थी वो पूरी तरह ठीक हो गई है। फिर बिहार में वही दिल लेकर आया हूँ। सब जगह कमल ही कमल खिलेगा और 25 में उसके बाद बिहार में भी कमल खिलेगा। इसकी तैयारी जोरों पर हो रही है। शाम में कोर ग्रुप की भी बैठक होगी और आगे की रणनीति बनेगी। 40 की 40 सीट बिहार में जीतनी है और उससे पहले सब लोगों को 22 जनवरी को अयोध्या भी चलना है। जो लोग राम जी में यकीन रखते हैं, चाहे किसी दल के हों, उनको तो अयोध्या आना ही चाहिए। जो राम का नहीं वो किसी काम का नहीं। इंडिया अलायंस तो बिखर गया, अच्छा सिला मिला अखिलेश यादव और नीतीश जी को इंडिया के प्यार का, आपस में ही लड़ गए ये लोग।
नमस्कार, मैं हूं रवि रंजन, आप देख रहे हैं Live Bihar. आज बीजेपी की पटना में एक बड़ी बैठक होने जा रही है और इस बैठक में देश भर से बिहार के जितने सांसद हैं, जिला स्तर के जितने नेता हैं और तमाम नेता पटना पहुंचे हुए हैं। इसी बैठक में हिस्सा लेने के लिए एक लंबी बीमारी से ठीक होकर शाहनवाज हुसैन भी पटना पहुंचे हैं। शाहनवाज हुसैन बीजेपी के कद्दावर नेता और बिहार सरकार के पूर्व मंत्री Shahnawaz Hussain ने कहा कि जो दिल की बीमारी मुझे लग गई थी वो ठीक हो गई है और मैं वही दिल लेकर फिर पटना आ गया हूं। Shahnawaz Hussain ने आज मीडिया से बातचीत करते हुए कांग्रेस और राजद पर जोरदार हमला बोला है। Shahnawaz Hussain ने कहा कि आईएनडीआईए गठबंधन तो बिखर चुकी है, अब उसमें कुछ भी बचा नहीं है। उन्होंने ये कहा कि 2024 और 25 में बिहार में कमल खिलने वाला है, उसकी तैयारी शुरू हो गई है और इसके लिए सबको पहले अयोध्या चलना होगा। इसी बात के दौरान Shahnawaz Hussain ने बड़ी दिलचस्प बात कही। उन्होंने कहा, जो राम का नहीं वो किसी काम का नहीं। Shahnawaz Hussain ये सब बातें क्यों कर रहे हैं और, और भी क्या कुछ उन्होंने कहा है, सबसे पहले हम आपको वो सुनवाते हैं। सुनिए पहले सैयद शाहनवाज हुसैन क्या कह रहे हैं।
फील्ड में आ गया हूँ। बीच में तबीयत नासाज होने की वजह से मैं डॉक्टर की सलाह पर थोड़ा रेस्ट पे था, लेकिन अब दिल की जो बीमारी लगी थी वो पूरी तरह ठीक हो गई है। फिर बिहार में वही दिल लेकर आया हूँ। जो अभी चुनाव का माहौल है, उस माहौल में जो पांचों राज्य के चुनाव हैं उन सब में भारतीय जनता पार्टी जीतेगी, कमल खिलेगा। मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, राजस्थान, तेलंगाना सब जगह कमल ही कमल खिलेगा और 25 में उसके बाद बिहार में भी कमल खिलेगा। इसकी तैयारी जोरों पर हो रही है। आज बैठक है और आज बैठक में पूरे दिन हमारे संगठन महामंत्री श्री वी एल संतोष जी और हमारे प्रभारी श्री विनोद तावड़े जी, प्रदेश अध्यक्ष श्री सम्राट चौधरी जी के नेतृत्व में आज सारे सांसद, विधायक, पूर्व सांसद, जिला के नेता सब लोग इकट्ठे एकजुट होकर आगे बिहार में 40 की 40 सीट जीतनी, इसके लिए सब लोग मिलकर काम करेंगे। इसी के लिए आज इकट्ठा हुए हैं। बिहार के सारे प्रमुख नेता आज इकट्ठा हुए हैं और इसमें पहले जिला की बैठक हो रही है, फिर उसके बाद अन्य बैठक भी होगी, शाम में कोर ग्रुप की भी बैठक होगी और आगे की रणनीति बनेगी। 40 की 40 सीट बिहार में जीतनी है और 25 में भी जीतना है और उससे पहले सब लोगों को 22 जनवरी को अयोध्या भी चलना है। जो लोग राम जी में यकीन रखते हैं, चाहे किसी दल के हों, उनको तो अयोध्या आना ही चाहिए।
विपक्ष को भी न्योता दिया है।
अरे तो सबको आना चाहिए।
आप लोकसभा की
जो राम का नहीं है वो किसी काम का नहीं।
आप चालीस सीट की लोकसभा की बात करो तो laluyadav ने भी कल बोला है कि आप लोग को जीरो पर आउट
वो तो खुद ही राजद के पास जीरो ही सीट है, तो वो जितना सीट नंबर रहता है उतना ही विरोधी को बताना पड़ता है।
सर, ये जेडीयू ने भी उम्मीदवार खड़े किए हैं मध्य प्रदेश में, जो कहते थे कि इंडिया अलायंस जो है सबसे मजबूत अलायंस है।
इंडिया अलायंस तो बिखर गया, अच्छा सिला मिला अखिलेश यादव और नीतीश जी को इंडिया के प्यार का, आपस में ही लड़ गए ये लोग।
ये सर राजद के विधायक है फतेह बहादुर सिंह, उन्होंने माँ दुर्गा के काल्पनिक बता।
अरे भाई, राजद के लोगों को सनातन धर्म का अपमान करने की आदत लग गई है, ये लत लग गई है और ये गलत गलत लग गई है। किसी की भी आस्था पर चोट करना, वो भी भारत में बहुसंख्यक समाज जो के धार्मिक चिन्हों पर हमला करना, ये लालटेन वालों की आदत लग बन गई है और ये लत जो है जनता जरूर इसका जवाब देगी।
तो चलिए, आपने सुना सैयद Shahnawaz Hussain क्या कह रहे हैं। उन्होंने कहा कि 22 जनवरी में जो राम मंदिर का उद्घाटन होने जा रहा है, जिसमें प्राण प्रतिष्ठा होने जा रही है, उसमें सबको चलना है और जो नहीं जाएंगे वो किसी काम के नहीं हैं। उन्होंने कहा कि राजद को सनातन धर्म का अपमान करने की जो लत लग गई है, वो लत उन्हें किसी काम का नहीं छोड़ेगी। Shahnawaz Hussain ने जो राजद और कांग्रेस पर हमला बोला है, उसका असर चुनाव के समय क्या होगा ये देखना दिलचस्प होगा। लेकिन फिलहाल पूरी बीजेपी चुनाव मोड में आ गई है और बैठकों का दौर शुरू हो गया है। तो जुड़े रहिए Live Bihar के साथ, देखते रहिए Live Bihar. चुनाव से जुड़ी हर अपडेट सबसे पहले और सबसे तेज हम आपके लिए लेकर आते हैं, तो देखते रहिए Live Bihar. नमस्कार।
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक ज़रूर करें।